तो हेटर्स ने फैमान खान के उपर भी उंगलिया उठा दी हैं काफिसरे सवाल उठाइए हैं हेटर्स ने सोशल मीडिया पर चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आखिरकार हेटर्स क्या बाते बोल रही हैं सुमुल को लेके सुमुल की बातों को लेके बिग बॉस को काफे सारी बाते बोले जारी है फैमान को भी काफे सारी बाते बोले जारी है आखिरकार क्या बात कर रहे हैं सोशल मीडिया पर हेटर्स उसके बारे में जानकारी देते हैं मेरे साल लास तक जुड़े रहे हैं चाहें को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकिन को वो चीज़ पसंद नहीं करते हैं अगर बुरा उसके साथ हो रहा है तो वो लोग जो है काफिस जदा खुश होते हैं फेमान घर के अंदर आये थे काफिस जदा पहले से ही चर्चा चल रही थी लोग एक और जो है बेबी सिटिंग करने के लिए अंदर भेज दिया है बिग ब वैसे ही तीम को भेज देना था और प्रमोशन करवा लेना था वो सुंबूल का ही दोस्त था इसलिए तुमने परमीशन तुमने उसको एक्चली में घर के अंदर भेजा वेनसडे को भेजा और थर्सडे को शाम को तुम लोगों ने निकाल लिया उसके पास कितना टाइम थ एफिसोड में ठोड़ी सी चीज़े जो है दिखाई है उसने को सुंबूल को कित्स सब बाते जो है वो बताय होंगी समझाई होगी तो यह चीज़े जो है वेइंगे कि सुंबूल को जो है फैवर किया गया है सुमूल के लिए बहुत बड़ी अडवांटेज है सुमूल के पापा भी आते है फोन कॉल पे बात भी करते है सुमूल को बाहर का पता भी चल जाता है उसका दोस्त भी आता है वो भी सब चीज़े बता के जाता है तो ये सुम्मुल के लिए बहुत बड़ी advantage है सुम्मुल को ही घर में नहीं रहना चाहिए बाकी contestant के साल नाइंसाफी हो रही है ऐसा social media पर अभी haters बात कर रही है पर आप बताईए आपके क्या विचार है क्योंकि आप लोग सुम्मुल को चाहते हैं और आप लोग जुस तरीके का जवाब देंगे वो मैं भी नहीं दे सकती हूँ इसी के साथ मैं लेती हूँ जासत नमस्षिकात